आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, क्वेश्चन दिया है कि कोई तीन आदमी है ए B और C, वो मिलकर काम करने में एक कार्य को अकेले ए से छह घंटे कम में मतलब ए B C मिलकर पूरा कर रहे हैं, B से एक घंटे कम में ए B C मिलकर पूरा कर रहे हैं और C के अकेले काम करने के आवश्यक समय से आधे समय में A B और C मिलकर कर रहे हैं, है ना। तो अपने को ज्ञात करना है ए और B मिलकर उस कार्य को कितने समय में करेंगे, ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है जी। ये ज्ञात करने के लिए अपने क्या करेंगे, कुछ ट्रिक्स हैं उनको ध्यान रखेंगे कि मान लो कोई है ए और B, कि ए किसी काम को 20 दिन में पूरा कर रहा है, B उस काम को 20 दिन में पूरा कर रहा है, तो आप ए एंड B आपसे कोई पूछे कि वो काम कितने दिन में करोगे, तो आप इन दोनों का क्या करेंगे, आधा कर देंगे, तो 10 दिन में पूरा करेंगे। तरीका क्या कहता है कि सबसे पहले एलसीएम लो, 20 और 20 का एलसीएम कितना होगा, 20, तो 20 में 20 का भाग दिया तो एक यूनिट, 20 का 20 में भाग दिया तो एक यूनिट। तो ए और B का अगर मिलके निकालना है तो क्या लघुत्तम 20 बटे यूनिट कितनी, एक और एक दो, तो कितना हो गया 10। तो इस हिसाब से निकालते हैं। तो आइंदा आपको ये मिले कि ए और B को बराबर बराबर दिन लग रहे हैं, तो ए और B मिलके कितने में करेंगे, तो उसका जस्ट क्या कर देंगे आप, एक बटे दो, हाफ कर देंगे पहले ट्रिक। दूसरी, अगर ए और B मान लो और ए एंड B तीन दिए हुए हैं आपको, आपको कोई कहे कि ए जो है वो ए एंड B से छह या तीन दिन ज्यादा समय लेता है काम करने में, B जो है वो ए एंड B से काम करने में सत्ताईस दिन ज्यादा लेता है, अगर ऐसा आपको मिले तो ए और B मिलके उस काम को कितने दिनों में करेंगे, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, ट्रिक यही रहेगी कि आप इन दोनों को अंडर रूट में लेके गुणा कर देंगे, तो तीन गुणा सत्ताईस बराबर अंडर रूट इक्यासी बराबर नौ। इसका मतलब ये हुआ कि ए और B मिलकर नौ दिन में वो काम करेंगे। ये कब लागू होगी, जब मान लो आपका दिया गया हो कि ए जो है वो तीन दिन ज्यादा लेता है ए एंड B से, या B जो है वो सत्ताईस दिन ज्यादा लेती है, या इसकी जगह चार होता सोलह होता, तो आप अंडर रूट में लेंगे और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। इन दो ट्रिक्स को याद रखेंगे और यही दो ट्रिक्स जो है इस क्वेश्चन में काम आने वाली है। तो देखते हैं आगे कैसे सोल्व करेंगे इसको। क्वेश्चन में दिया गया कि A दिया गया, B दिया गया, C दिया गया और A plus B plus C भी दिया गया है, और A plus B कितने दिनों में करेंगे ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। ये चीजें दी हुई है। अब वो क्या कह रहा है कि A जो है, अब A है वो A B C जो है इससे छह दिन कम में काम कर लेते हैं। तो मैंने A B C कोई दिन मान लिए D, कुछ भी मान सकता हूँ, A, A B C दिया हुआ है इसलिए मैंने D मान लिया। तो A जो है A से छह दिन कम में ये काम कर रहे हैं, तो D यहाँ किया है, तो A को मैं क्या लिखूंगा, D प्लस छह। तो आप देख लो डी कितना, ए कितना टाइम ले रहा है काम करने में? डी प्लस छह, मतलब डी जो है उससे छह दिन ज्यादा, तो प्लस छह का मतलब क्या हुआ यहाँ? ज्यादा। तो इस डी से, डी किसका काम किया हुआ है? ए बी सी का, तो छह दिन ज्यादा हो गए। बी क्या कह रहा है कि डी ए बी सी मिलकर जितने दिन में काम करता है उससे एक दिन ज्यादा कौन लेता है? बी लेता है। तो मैं इसको क्या लिख दूंगा? डी प्लस ए। और C A plus B plus C से दुगना टाइम लेता है, ठीक है। या आ सी जो है वो उनका टाइम क्या है, वो A plus B plus C जो टाइम ले रहा है वो सी का आधा ले रहा है, तो सी का आधा टाइम ले रहा है, इसका मतलब सी क्या ले रहा है? A plus B plus C से दुगना टाइम ले रहा है। तो A plus B plus C का कितना है? डी। तो सी का मैं कितना मान लूंगा? Two D. क्लियर है चीजें? अब मैं इस ट्रिक को लागू करने के लिए एक चीज स्टेप कर रहा हूं इसमें कि प्लस डी जोड़ रहा हूं और माइनस डी घटा रहा हूं इस इक्वेशन में, किसमें से? ए और बी में से। तो अगर मैं डी प्लस छह प्लस डी माइनस डी करूं, कोई फर्क पड़ता है क्या? डी से डी कैंसिल हो जाएगा तो संख्या क्या बचेगी? डी प्लस छह ही बचेगी। फिर डी प्लस एक प्लस डी माइनस डी, फिर भी डी प्लस एक ही बचेगा। और सी कितना है? Two D, A plus B plus C कितना है? डी। और ये अपने को ज्ञात करना है। अब देखो इसको सरल किया मैंने तो डी प्लस डी कितना हो गया? टू डी प्लस छह माइनस डी, यहां भी टू डी प्लस एक माइनस डी, यहां पे टू डी और इधर डी। अब ये क्या कर रहा है? ए और बी का है ना ये, तो अब टू डी किसका काम टाइम ले रहा है? सी से, है ना। और अगर मैं ये मानूं टू डी से कितना ज्यादा है? छह माइनस डी, और टू डी से यहां कितना ज्यादा है? एक माइनस डी। तो अगर इस कंडीशन में मैं क्या करूं, इस सामने वाली संख्या को ए प्लस बी को, अब यहां क्या माना, देखो टू डी है ये क्या, सी, सी की वैल्यू कितनी है? टू डी है ना, तो इससे ए प्लस बी की वैल्यू निकल सकती है क्या? निकल सकती है। कैसे? मैंने यहां माना सी की वैल्यू कितनी, टू डी। अब देखो A plus B plus C कोई काम को मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं? डी दिन में कर रहे हैं। सी अकेला कितने में कर रहा है? टू डी में। अगर इस ए प्लस बी को मैं एक यूनिट मानूं तो ये वाली ट्रिक पूरी हो रही है क्या, कि अगर ए एंड बी मिलके कितने में कर रहे हैं? दस दिन में कर रहे हैं, बी अकेला बीस में कर रहा है, तो ए कितने में करेगा? आपको पता है जस्ट इससे आधा हो रहा है, इसका मतलब यहां भी क्या होगा? टू डी। देख लो टू डी टू डी यहाँ बीस से इक्वल है ना। देखो ए यहाँ कितना था? बीस, बी कितना था? बीस, तो ए और बी मिलके कितने में करा? ए और बी का आधा दिनों में। तो मैंने माना ए और बी मिलके कितना कितने में करा? टू डी में। तो ए बी और सी मिलके कितने में करेंगे? इस टू डी का आधा कितना हो जाएगा? डी। तो यहाँ ए प्लस बी में कितना मान लिया मैंने अब? Two D.
यहाँ भी टू डी लिख दूँगा और यहाँ भी टू डी लिख दूँगा। अब देखो ए प्लस B से ये टू डी यहाँ रहा, ये टू डी यहाँ रहा। तो A प्लस B से A कितने दिन ज़्यादा काम करता है? छह माइनस डी। और B कितने काम करता है ज़्यादा? एक माइनस डी। तो फॉर्मूला देखो, यहाँ आपको ये बताया था मैंने कि जब जो ज़्यादा दिन है उसको अंडरूट में लेके क्या कर देते हैं? मल्टीप्लाई कर देते हैं, है ना? वो उस संख्या के बराबर हो जाता है। तो आप इसको सरल कर सकते हैं। कितना दिन ज़्यादा है? टू डी किसके दिन है? ए प्लस B के। तो ए, इस ए प्लस B से कितना ज़्यादा है? छह माइनस डी। तो मैंने अंडर रूट लगाया, ब्रैकेट में लिखा छह माइनस डी। ये कितना ज़्यादा है? एक माइनस डी गुणा कर दिया। इनको गुणा करने पे आएगी क्या? जो ए प्लस B जो मिलके काम कर रहे हैं उतनी संख्या। तो यहाँ क्या आ गया? टू डी। इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो। पहले तो इसकी स्क्वायर कर दो ब्रैकेट की, छह माइनस डी अंडर रूट हट जाएगा वन माइनस डी बराबर टू डी की स्क्वायर करेंगे तो फोर डी स्क्वायर आ जाएगा। ब्रैकेट को अंदर गुणा कर दो तो छह कम छह माइनस छह D minus D plus D square बराबर चार डी स्क्वायर। सरल करो इसको आगे, क्या मिलेगी आपको? इक्वेशन मिली आपको, ये डी स्क्वायर जो है वो उधर जाएगा तो चार डी में से एक डी स्क्वायर गया तो तीन डी स्क्वायर, ये छह और एक सात माइनस का डी है उधर जाके प्लस का डी, छह यहाँ प्लस का है तो बराबर के उधर जाके माइनस का छह बराबर ज़ीरो। अब ऐसी कोई संख्या जिसको गुणा करने पे अठारह आए और जोड़ने पे कितना आए? सात आए, तो नौ दूनी अठारह, तो तीन डी स्क्वायर प्लस नौ डी माइनस टू डी, तो गुणा करने पे अठारह और दोनों को जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा? प्लस का सात डी माइनस छह बराबर ज़ीरो। आगे सरल करें इनको तो तीन डी पहले कॉमन आ गया तो क्या बचा? तीन डी प्लस, यहाँ तीन डी कॉमन आया तो ये डी प्लस तीन माइनस दो कॉमन लिया तो डी प्लस तीन बराबर क्या आ गया? ज़ीरो। तो ब्रैकेट क्या रहा? डी प्लस तीन और तीन डी माइनस दो बराबर क्या हो गया? ज़ीरो। डी की वैल्यू आप निकालो, डी की वैल्यू क्या आ जाएगी इसमें से? इसमें जब डी की वैल्यू अपने निकालने चलेंगे तो डी की वैल्यू आएगी, एक तो आ जाएगी डी की वैल्यू डी प्लस तीन बराबर ज़ीरो, तो डी प्लस तीन बराबर ज़ीरो, डी बराबर क्या आ गया? माइनस तीन। दिन कभी भी माइनस में नहीं होते तो ये आंसर गलत हो जाएगा। दूसरा क्या हो जाएगा? थ्री डी माइनस टू बराबर ज़ीरो, थ्री डी बराबर दो और डी बराबर दो बटे तीन, ये हो सकता है। तो डी की वैल्यू कितनी आ गई? दो बटे ए प्लस B कितने दिन में कर रहे हैं? दो डी में, है ना? तो एक डी की वैल्यू कितनी थी? दो बटे तीन, तो दो इंटू दो बटे तीन, तो कितना आ गया? चार बटे तीन। तो ए प्लस B मिलकर कितने दिनों में काम करेंगे? वो चार बटे तीन दिनों में काम करेंगे। तो ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन मेरा इस क्वेश्चन में चार नंबर ऑप्शन है, वो एकदम सही ऑप्शन है। थैंक यू दोस्तों।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।